नमस्कार सर, मेरा नाम सुशांत कुमार कुस्वाहा है और मैं B.H.U. का एक रिसर्च स्कॉलर हूँ और मैं बहुत सौभागे साली हूँ कि मुझे आपसे अपना सवाल पूछने के लिए समय दिया गया है मेरा प्रशन है कि मैंने अपना जोश खो दिया है और मैं लगतार प्रेरित रहने वाला इंसान नहीं हूँ मैंने अपनी प्रेर्णा खो दी है उसे वापस कैसे पाऊं ताकि मैं अपना जीवन आनंदित होकर जी सकूँ और मुझे भीतरी शांती मिले धन्यवाद सर देखिए जीवन की प्रकृती ऐसी है क्रिप्या पैट चाहिए अगर आप बाहर गार्डन में जाएं और एक चीन्टी को पकड़ने की कोशिश करें बियेच्यू की चीन्टी जो यहीं पैदा हुई है यहीं बड़ी हुई है और शायद यहीं मर जाएगी वो बियेच्यू की चीन्टी अगर आप उसे पकड़ना चाहें तो वो कहेगी मेरा जीवन भार में गया मुझे मसलना हो तो मसल दो क्या यह सच है वो खुद को बचाने के लिए सब कुछ करेगी उसके लिए उसका जीवन मूलिवान है ना बहुत मूलिवान है है ना चोटा सा जीव है जिसे हम शायद देखे भी ना शायद हम उस पर कदम रखतें उसे देखे भी ना दुरभागे से लेकिन वो अपने एक इंसान, कम से कम इस ग्रह पर आप विकास का शिखर हैं, कम से कम शारीरिक रूप से, हाँ, व्यावार से जुड़ी चीजों के बारे में हमारे अंदर सवाल हो सकते हैं, सबसे विकसिट जीव होने का मतलब यह है, कि हमारे अंदर सबसे जटिल नियुरोलोडिकल सिस्टम है, और सबसे उंचे स्थर की दिमागी शमता है, इसका मतलब है आप सोच सकते हैं, आप याद रख सकते हैं, आप में याददाश्ट है आप बहुत जीवन्त तरीके से चीजों को याद रख सकते हैं और आपकी कलपना शक्ती शांदार है चीन्टी इतने जीवन्त तरीके से चीजों को याद नहीं रखती ना ही उसकी कलपना इतनी शांदार है, पस थोड़ी सी है, लेकिन अपने जीवन को लेकर उसका मन सतर्क है, क्यूंकि जिन शेक्षिक प्रणालियों से आप बालविहार से लेकर आगे तक गुजरते हैं, वो ऐसे हैं, कि उनका संबंध हर चीज से है सिवाए आपके, यह हर दूसरी चीज के बारे में है, कोई परियाटन में पिएजडी है, कोई बायो इंजिनेरिंग में पिएजडी है, कोई किसी और चीज में, इसके बारे में कुछ नहीं, यह कैसे काम करता है, इस पर बिलकुल ध्यान नहीं दिया जा रहा, एक इनसान इस तरह का का काम करता आपके शहर में काल भेरव मंदिर है, इसका मतलब ये है कि इनसान तीन समय में काम करता है, वो अपनी यादों के गुणों के अनुसार जीता है, आपकी यादें कितने गुणों से भरपूर हैं, इससे ये तै होगा कि आप अभी क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे, है कि नह तो याददाश्ट महत्वपूर्ण है वर्तमान का अनुभव महत्वपूर्ण है और आपके कल की कलपना कितनी जीवन्थ है ये बहुत महत्वपूर्ण है फिलहाल समस्या ये है कि ये चीजें पूरी तरह से आपस में मिल गई है क्यूंकि अपनी शक्तियों को अनुशासित नहीं किया गया है बच्चों को ऐसा कुछ भी नहीं सिखाया गया है अनुशासन का मतलब लोग सोचते हैं अंग्रेजी अनुशासन यानि बेवकूफों की तरह ऐसे चलना शक्तियों का अनुशासन नहीं है इस वज़े से आपका अपना मन आपके खिलाफ हो गया है जो दस साल पहले हुआ था आपको आज भी दुख देता है हेलो जो परसों हो सकता है वो अभी आपको दुख दे रहा है क्योंकि अपनी शक्तियों का अनुशासन नहीं है आप नहीं जानते कि अपनी याददाश्ट का और कल्पना का इस्तिमाल कैसे करना है आपकी यादश्ट आपको दुख देती है आपकी कल्पना आपको दुख देती है और आपको लगता है कि आपका जीवन दुख दे रहा है जीवन दुख नहीं दे रहा आप बस इंसान होने की दो सबसे महान शक्तियों से दुख पा रहे हैं जीवांत यादों और शांदार कलपना की शक्तियां है की ने? अगर आप अपनी सबसे महान शक्तियों से दुख पाते हैं तो हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं? अगर आप किसी बीमारी से दुख पाते हैं, तो समझा जा सकता है. अगर आप अपनी विकलांकता से दुख पाते हैं, तो कोई उमीद नहीं है. हाया न? आप अपनी शमताओं से दुख पा रहे हैं. अगर आप अपनी विकलांकता से दुख पाएं तो ठीक है पर आप अपनी शमताओं से दुख पा रहे हैं मुझे आपको यह बताना चाहिए लगभग 4-5 महीने पहले ऐसा हुआ आपने शायद ऐसा समाचारों में देखा होगा एक युवा महिला, 34 साल की महिला जो हैदराबाद में टीवी आंकर थी ने पांचवी मंजिल की खिड़की से कूट कर अपनी जान दे दी उन्होंने एक नोट लेखा मेरी मृत्यू के लिए कोई भी जिमेदार नहीं है मेरा दिमाग मेरा दुश्मन है इस दिमाग को इतना बड़ा बनाने में कितने लाखों साल लगे है और अब यह आपका दुश्मन बन गया है उन्होंने इसे शब्दों को व्यक्त किया लेकिन लगबग 90 प्रतिशत लोगों के बारे में यही सच है वो अपनी ही बुद्धी से दुखी है अगर आप उनका आधा दिमाग निकाल दें अगर आप उनका आधा दिमाग निकाल लें तो वो शांत हो जाएंगे हाँ और इसलिए बहुत से बेफकूफ ये बोलते रहते हैं कि जीवन का परम लक्ष है पीस अफ माइंड ऐसे लोगों पर rest in peace बिलकुल लागू होता है अब आप युवा इंसान युनिवर्स्टी के जीवन में अगर कोई आपको हमेशा थोड़ा ठीक ना करता रहे तो ये कुछ ज्यादा ही आसान बन जाएगी मुझे भी याद है जब मैं युनिवर्स्टी में था तब ज्यादतर समय हम कैंटीन में या गाडन में होते थे मेरे जीवन का सबसे आसान हिसा युनिवर्स्टी था मैं जानता हूँ कि ये किसी को पसंद नहीं आएगा लेकिन मुझे लगता है कि युनिवर्स्टी के समय को छोटा करना चाहिए जब तक कि कोई कुछ वाकई शांदार ना बना रहा हो हर किसी को तीन से चार सालों के अंदर बाहर कर देना चाहिए अगर वो कुछ बहुत ही केंद्रित और तीवर काम कर रहे हैं तो उन्हें रुकना चाहिए वरना देखिए मैं आप सभी युवाओं से बस यही कह रहा हूँ अपने जीवन में जो चाहे करें लेकिन आपको किसी चीज़ पर तीवरता से केंद्रित होना चाहिए अगर आप अपने जीवन का किसी भी चीज़ में निवेश नहीं करते तो यह बेकार चला जाएगा जैसे कि मैंने आपको शुरुवात में बताया जीवन का एक बुन्यादी हिस्सा है समय और यह बस चला जा रहा है मेरे यहां आने के बाद से अब तक आप अपनी कबर के दो घंटे पास पहुँच चुके हैं हाँ या ना? मनी करने का के दो घंटे ज्यादा करीब हाँ या ना? येस आप अमर नहीं हैं ये बस एक सीमित समय की अवधी है क्या आप एक मूल्यवान जीवन है मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या आपका जीवन आपके लिए मूल्यवान है? तो आपको ये तै करना चाहिए कि आप इस जीवन का निवेश कहां करना चाहते हैं अगर ये मूल्यवान है तो अगर ये मूल्यवान है तो इसे कहीं फैंक दीजे अगर ये मूल्यवान है तो इसका निवेश किसी सार्थक चीज में कीजे है न? तो अगर आप इसका निवेश किसी सार्थक चीज में करते हैं तो सिर्फ जोश में ही नहीं आप हर समय प्रजवालित रहेंगे करते हैं